बात करेंगे भगवान, अल्ला, मा यहां परिवार के लोग, इनके बारे में, गलता, या बुरे खाया लाना, या उनके प्राइवट पार्क के देखने के खाया लाना इसके बारे में, आई आपका स्वागत है, मेराणा मा दॉक्टर दीपक रहे कर दोड़ खाया है, मैं मनुवीकार सेक्ष्रोक मैंने ने बर्वान है मुझे बुर अच्छा निया लिए अुझता हैं इसमरी नकमीव मांबापको बोलता है Помने ने माबाब को उसने बाहर मिठा दिया और फिर ये बोलने लगा पूरी अपनी राम कहानी पुले मुझे है ना बगवान के बारे में बुरे-बुरे खायलात है जब मैं भगवान का दर्शन करता हूं कोई मंदिर में जाता हूं घर का जो मंदिर मतलब घर में जो पूजा का जो तो मैं अने चाहिए तो मेरे नजर मोँ थान पर जाति हों तो मेरे भगवान की प्राइवीट पार्ट के तरव जाता है दिदेवी है तो देवी के च्याता में ये इस बार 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 लगते रहता है और फिर मैं बहुत परेशान होता हूं ये पहले मैं मेरे मडर को टालना चालू कर थे में ममडर कल टाफें देखता हो पूछते हैं वह पूछते इनिंसाथ तो इतना बूरा लगता है कि ऐसा करसा मैं बुलू किस तरह से भूलो कि यह संबह नहीं है मुझे मालूम है कि मैं नहीं करूँगा यह मतलब एक्चुली करने माला नहीं विचार आते इतना परेशान हो जाता हूं मैं तो मैंने अभी मंदिर जाना बंद कर दिया तो इसके बारे में क्या करूँ कभी कभी उसको इतना गिल्ड महसुस होता ऐसा उसने बोला कि बहुत गिल्ड महसुस हो रहा है बहुत ही बुरा लग रहा है लगता है कि मैंने पाप किया है बहुत और उसके लिए मतलब भगवान ने मेरा इतना अच्छा किया है मेरे लिए इ इनको ये बार-बार-बार विचार आते रहते हैं, प्राइवेट पार्ट के तरफ देखने के तो विचार बहुत लोगों को आते रहते हैं, मतलब इसलिए उनका ये रहता है कि कोई भी व्यक्ति वह रिसेप्शन में गया, कोई पॉब्लिक फ़ंक्चन में गया, लोगों में चुपचाब जाना नीचे नजर जुका कि जाना चले आना चुपचाब इतना उसको डर मेड़ गया कोई कुछ कर देंगा तो कैसा होगा मुझे खुद का रोकाने जाता फिर मैं देख लेता हूं कभी-कभी और कभी ऐसा घुर के नजर देख लिया और कोई लेडी ने मुझे देख लिया तो और वो लेडी ने मुझे देख लिया समझास में देख रहा हूं और उसने वह नोटिस कर लिया तो मुझे तो फिर आसा लगता है कि मैं अभी वहां से भाग जाओ क्यों क्या बोलेंगे लोग क्या गएंगे ऐसा या अद्मी है फिर मुझे बहुत दिन सा हो Dashक आके गया या ऐसा होता तो है निम अगर उसको वीचार आते रहते हैं कि यह ऐसा कुछ इसको बेंग क्रॉप तो जब घर में विचार आते हैं तो यह तो मंदीर में या कोई जो मस्लिम पेशरा इंह के बार इंगे बिचाराते रहते हैं मजिद में जाते वो तो कुरान शरीप के वार विचार आएंगे उनको लगेंगा कि भाय मैं इसके उपर पेशा भी कर दालो मैं दो मैं दो इसा में ने किया तो फिर इनको क्या है कि यह जल्दी आप चालू करेंगे यह लोगों के लिए दवाई तो उतना अच्छा है लोग क्या गरते कि ने ने विचार मत कर निकल जाएंगे ज्यादा सोचता ही है तो ऐसा बोलके उसको चुब बिठा जेंगे कोई दॉक्टर के तरफ जाता है कि क्या पागल होंगे क्या दॉक्त्र गड़ी के तरफ जाना है तो उस तो नहीं पागलते नहीं हो मैं भाकि सब करता हूं काम जनने करत बड़ते हैं विह नंको लगता है कि मैंने हाथ साफ को मैंने कि इसलिए बार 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 दोना फिर उनको लगता है कि मैंने कंट burns करेगा फिर नंको Ultra कि मैंने कभी कोई बाहर तो उसको लगता है कि कुट्टे ने चाट लिया हूंगा कुट्टे ने ऐस परशेक आओंगा या कुट्टे का कोई बाल कंगativa तो बोलते नहीं बहुत था कि यह घरकर छोगों के ऑपर भी चैलो हो कोई बखता है और उसमें कभी-कभी स्यूसाइड भी कर लेता है खुदकुशी भी कर लेता है और हमको मालू भी नहीं पड़ता कि इसने खुदकुशी क्यों कर लिया बैटर देया है कि जल से जल उसको्डा के पास में लेकर आना चीक रावना जी कभी-कभी उनको विचार आ अब नंगको पर आंगे को पिकट्रो इंगते हो और बार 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 वह गाना दिमाग में चलेगा एक खा का एक राएख में जिए और उनको वहां से चुटकरा मिलता नहीं है यह obsessive है, obsessive thinking, obsessive thoughts है, तो यह compulsion का होता है कि जब वो उसके उपर action करते है, कि उसको विचार आते कि अपने हाथ दन दे है, अभी मैंने धोना चीह, तो जाके धोता है वो, तो विचार आने तक समझे एक पार्ट है, obsession, compulsion मतलब उसको कृती करने पड़ती है, और उसको यह लग अब हमारा ब्रेन क्या है, हमारा ब्रेन ऐसा है, कि जो भी करने के बाद में हमको अच्छा लगता है, वो बार बार रिपीट होता है, तो उसका comfort हमें चलेगा है, relax हो गया, चाती के तरफ देख लिया, विचार आगया है, चाती के तरफ देखना है, देख लिया, अच्छा लगा, फिर क्या हो गया, अच्छा लगा, फिर विचार आएंगा, फिर देखेंगा, फिर अच्छा लगेंगा, और वो vicious cycle में चले जा तो उसको obsessive compulsive disorder बुलते हैं अब इसके ओपर काफी सारे theories है कि यह होता क्यों है यह होता इसलिए है कि आपकी दिमाग में uncontrolled thoughts है अच्छा thoughts क्यों है बार-बार अच्छानक शुरू हो गए तो यह क्या होता है कि यह लोगों को शुरू से obsessive personality रहते हैं obsessive personality मतलब पहले से ही typicalness, time-dream काम करना, saap-sudra रहना, जगह-जगह पर वही वस्तु वहां रखना, neat and clean मतलब ऐसा obsessive personality जादा सोचना यह पहले सी उनको रहता है और फिर बढ़ते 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 जाके फिर उनको बिमारी हो जाते हो OCD दूसरा कारण ही है कि उनके घर में और किसी को पाप को पिताजी को किसको भी OCD है तो वह देख देख के इनको भी हो जाता है OCD कोई genetic कारण भी है कि मामा को है वह जीन्स में आया हुआ है ऐसा भी हो सकता है अब लोग क्या करते है कि लोग इसको बोलते है कि रोको thoughts को रोको इसका thoughts से रोकने से तो होता नहीं है रोक दो चाथ चिंदा मत कर तो बहुती चिंदा कर देता नहीं इसको रोग दे रोक दे इसको निकाल दे मन में आसे तो ऐसा करने से होता नहीं तो इसकी treatment कैं टीटमेंट यह है कि जो थेरी बोलती है, एक थेरी ऐसे बोलती है कि serotonin levels brain में कम है करके यह बीमारी होती है, समझो ऐसा है तो हमने फिर बहुत सारे लोगों को SSR आय नाम की दवाई दी हुई है, selective serotonin reuptake inhibitors, जिससे serotonin बढ़ जाता है, brain में और उनको अच्छा लगता है, बहुत सारे पेशन ऐसे है कि उनको सिर्फ सरोटॉन इनिपिटर बढ़ने की दवा दिया उनको अच्छा लगने लगा। सरोटॉन बढ़ने की कुलूमी प्रेमी बी दवाई है वो भी देने के बाद में उनको अच्छा लगता है। मगर भाग्य वाले लोग बहुत कम हैं, वाग्य वाले लोग की जल्दी आजाते हैं, दुर्भाग्य की बात है कि हमारे पास में जल्दी लोग आती हैं, परिशान हो जाते हैं, साल, दो साल, तीन साल, चार साल निकल जाते हैं, फिर हमारे पास में आएंगी, और तब तक तो cognitive ear therapy, CBT का उक्चार, या hypnotherapy का उक्चार, या psychotherapy, या exposure therapy, इसका सार क्या है, वो आपको मैं छोटे इसमें बता जेता हूँ, मैं लोगों को बोलता हूँ कि देखो, आपके मिन में वीचार आ रहे हैं, क्या ये वीचार आप ला रहे हैं, बुल दा महें ला रहा हूँ, मैं ल मैं भर्म ल़ाँ, वीचार ये वीचार अ क्यो लाइए हैं? आप UI ही ओखा जग आप है, ये ये जगा आप है, ये जगह आप लाएंक वीचार है, तो आपने क्या करना है अभी वीचार को देखना करना है, वीचार आप्स फरह घ्दक हैं, ये मेरी automatic thought machinery है ATM है automatic thought machinery automatic negative thoughts ANT यह पैदा कर रही है और यह मेरे control में है नहीं यह मेरे control में है नहीं और जितना आप control करने की कोशिश करेंगे उत्ते जादा वो पक्य होते जाएंगे तम बोलते पहले control करना बंद करो stop controlling आप जितना उसको resist करेंगे नहीं आनाचे नहीं आनाचे नहीं आनाचे उतना वो परस्ट करेंगे so whatever you resist it परस्ट वो रहता है तो आपको resist नहीं करना है नंबर 1 नंबर 2 आपको सफीकार करना है कि ठीक है accept acceptance कि यह बिमारी है और यह बिमारी मुझे हुई है यह subconscious mind की बिमारी है automatic thoughts मेरा subconscious mind produce कर रहा है वो मैं नहीं हूँ वो अलग है मैं अलग हूँ उसको resist नहीं करना है accept करना है इसके उपर कृति नहीं करना है जो भी विचार करते हो बिजाए अब क्या हो गया कि विचार आगया कि हाथ गंदे गंदे हाथ क्रुट आपने क्या करना है वो विचार आपको क्रुटी करने के लिए बोल रहा है वो कृती करना नहीं है और कृती नहीं करेंगे तो बहुत गवराड होंगी तो आपको relaxation की practice करना है relax हो जाना है लंबी सास लेके meditation करो self hypnosis करो उसका मेरा एक session अलग है hypnotherapy for obsessive compulsive disorder OCD के लिए hypnotherapy तो self hypnosis करना है self hypnosis करके खुद को relax करके visualize करना है suggestions देना है affirmations देना है और खुद को shant करना है तो number 1 क्या है कि पहले उसके तरब उसको resist करने कोशिश नहीं करना है number 2 क्या है उसको देखना है accept करना है number 3 क्या है कि उसको उसके उपर जो कृती करना है कृती नहीं करने की कपल्षन नहीं करना like to और चार रिलाक्स करनेका आए जस भबराधर हो रहीस है अछले लिए नमबर पांच अहंत आफि बडिटके इसको डिश्पूट करना है कॉंटिब एडिमार शिका मतलब क्या तरिपीमा यह है कि मुझे आ रहे है कि मैंने हाथ दोना चाहिए मिरे हाथ खरआवे, इस्पूक्त करो, क्या स्ट्वान मेरे हाथ खरआवे, मैंने एक बार बर दो लिए, बात में तो कही हाथ में ने लगाए भी नहीं। तो हाथ कैसे क्या खराब हो सकते हैं, यह तो मेरे मन के वीचार है, एक्चुली तो खराब नहीं हुए, मैंने दैना पर आगे डाला, सामने डाला, तो वीचार कम हो जाएंगे, अब दैना पर आगे डाला तो वीचार कम हो जाएंगे, इसलिए मैं दैना पर आगे डाला हूं, को मैं जब सोता हूं तो मेरे आगे बीच्छी होते रहते है ऐसा कुछ भी नहीं है, तो यह जो विचार आ रहे है और जो विचार मुझे कमपलशन कि लिए कुछ बोल रैक्शन कद लिए बोल्रहर है ये कैसा इकी या कैसा इनएफ्रोप्रप्रियेट है यह कैसा improper है, इस तरह का dispute हमको करना है, और वो करेंगे आप, तो आपको बहुत फायदा होता है, तो आपको next क्या करना है, exposure करना है, exposure मतलब actually जब आप हाथ दोने के लिए जा रहे हैं, तो वहाँ अपने आपको रोक देने का है, कितनी भी तकलिफ हो जाए, रोकने का है, और वैसे ही self-hypnosis में, जब आप self-hypnosis करते हो, तो visualization करना है कि मेरे दिमाग में विचार आ रहे है, और मैं खुद को रोक रहा हूँ, हाथ दोने से, मैं relax बैठा हूँ, विचार आ रहे, मगर मैं हाथ दोने के लिए नहीं आ रहा हूँ, रोक रहा हूँ, तो क्या होगा, वो brain को जो relaxation मिलता है हाथ दोने से, वो मिलेगा है, तो मुझे विचार आ रहा है कि भगवान के उपर पेशाप करना, मैं actually पेशाप नहीं कर रहा हूँ, विचार आ रहा है मैं बस relax कर रहा हूँ, और उसको बाजी में रख रहा हूँ, विचार आ रहा है कि private park के तरफ देखना है, तो क्या होता है आदमी देखता है तो उसको अच्छा लगता है, अभी बोलना कि मेरे को विचार आ रहा है कि private park के तरफ देखना है, मगर मैं नहीं देख रहा हूँ, मैं relax हूँ, मैं और कहीं देखके, और किसी से मैंने बात करना चलू कर लिया, तो इससे क्या होँगा, ब् बता है कि self-hypnosis में relaxation करते है, खुद को hypnotize करते है, मेरे अलग session से वो आप हमारा class join कर सकते है, hypnotherapy for obsessive compulsive disorder और उसमें खुद को suggestion देना है, affirmation देना है, visualization करना है, ताकि ये विचार कम हो जाए, और तीसरा है, अच्छी मात्रा में अच्छे डॉक्टर से दवाई लेना, इतनी मात्रा में दवा देना है, बहुत सारे लोगों को klumibramine दवाई 225 mg से लेके 300 mg पर दे तक देनी पड़ती है, बहुत सारे लोगों को जो acetylopram है, या sertraline है, या phleoxetine है, higher उसमें देना पड़ता है, फिर हम respiridon भी बहुत सारे लोगों को कम मात्रा में देता है, उस इतना परेशान है कि वो पागल जैसा हो गया है, psychotic हो गया है, ocd के वज़े से psychosis हो गया है, अभी वो सेंसिस में ही नहीं है, तो उसमें फिर shock treatment देनी पड़ती, actually उसको schizofrenia हो है, psychotic है, वो बहुत ही inappropriate behavior कर रहा है, control में नहीं है, तो उसको फिर shock treatment देके temporary उसका वो भी इला करना जरूरी है, और जब दवाई से, hypnotherapy से, CBT से, सब सब उप्चार जब खतम हो गए, तो आखरी का वो भी उप्चार कर सकता है, कुछ लोगों में sodium elaborate भी try किया होगा है, उससे भी फायदा होता है, तो यह हम सब दवाई मिला कि उसको पर इलाज करें तो फायदा होता है, सबसे ज़ाला फायदा मैंने देखा मेरे approach में या मेरे treatment में, कि बार बार उसको यह महसूस करवाके देना, यह मेरे वीचार नहीं है, मैं ऐसा वीचार करूंगा नहीं, मेरे practice में मैंने देखा हुआ है, सबसे ज़ाला फायदा उससे होता है जब मने बात करता हूँ लोगों संधे कि बैलों देखो ये तुमारे वीचार नहीं है तुम या इसी मार्य तुन है करेंगे। प्रली और इस दो अलग देखना देख सकता है कि मैं नहीं हूं या बार-बार जब देखना करते हैं तो इस अच्छा हो जाता है को यह आपको सब्सक्राइब करना एक अबहुत आपको ख्याल रखो आपके परिवार का ख्याल रखो क्योंकि आप बहु मुल्य हो थैंक यू बेरे मच